नमस्कार, मैंने अपनी पिछली काफ़ी वीडियोस में पावर सेक्टर को एक अच्छी कवरेज दी है और मैंने NHPC, NTPC, SJVN, power finance corporation, REC काफ़ी कंपनियों पर कवरेज करी है और ये हमारे रेगुलर व्यूअर्स व्यूअर्स जानते भी हैं। पावर सेक्टर की कंपनियों पर विशेष फोकस करने का एक कारण भी है जो मैं आपको हर वीडियो में कह रहा हूँ और आपको इसको रट लेना चाहिए। गवर्नमेंट का कैपेक्स की तरफ फोकस और गवर्नमेंट के टारगेट, गवर्नमेंट ने जो टारगेट पावर सेक्टर के आगे रखे हैं कि अपनी कैपेसिटी को अगले पाँच सालों में डबल करना है। 416 गीगावाट की कैपेसिटी से भारत को लगभग 860 गीगावाट की कैपेसिटी पे ले जाना है हमारी गवर्नमेंट को अगले पाँच सालों में। तो जो गवर्नमेंट कैपेक्स पर फोकस कर रही है और साथ ही साथ रिन्यूएबल एनर्जी पर बिजली बनाने के लिए फोकस कर रही है, वो सभी पावर सेक्टर की कंपनियों को लेकर उसने हमारा रुख पॉजिटिव कर दिया है और आप लोगों को भी पावर सेक्टर को लेकर पॉजिटिव रहना होगा। आज के इस वीडियो में मैं अपनी कवरेज प्राइवेट सेक्टर के अंदर भी अब बढ़ा रहा हूं और इसी चीज़ को आगे ले जाते हुए मैं आपके साथ आज स्टॉक डिस्कस करने जा रहा हूं Adani power. Adani power के स्टॉक पे हम कंप्लीट डिटेल एनालिसिस करेंगे और साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊंगा Adani power के स्टॉक में अगर तेज़ी को देखना है तो हमें किन चीज़ों पर ध्यान रखना है, क्या कारण होंगे जो Adani power के अंदर तेज़ी को लाएंगे और ये तेज़ी में Adani power का स्टॉक कहाँ तक जाएगा, ये सभी चीज़ें मैं आपके साथ आज ब्रीफ डिस्कशन करूंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Adani power थर्मल कारोबार के अंदर देश की प्राइवेट सेक्टर की लार्जेस्ट कंपनी है जो कि इस समय कोयले से बिजली बनाती है। Adani power के प्लांट्स राजस्थान, गुजरात, कर्नाटक, झारखंड जैसे महाराष्ट्र जैसे राज्यों में इस समय कामकाज कर रहे हैं। Adani power एक रिसेंटली प्लांट भी शुरू करने वाली है जिससे कंपनी बांग्लादेश को भी अब बिजली जो है बेचेगी। Adani power इस समय लगभग थर्मल कारोबार के अंदर प्राइवेट सेक्टर के अंदर 16% का शेयर रखती है बिजली बनाने के अंदर और 3.4% के करीब कंपनी का ओवरऑल पावर सेक्टर के अंदर शेयर है भारत के अंदर। कंपनी कहने का मतलब भारत के प्राइवेट सेक्टर के अंदर बिजली बनाने वाली कंपनियों में एक अच्छी पहचान रखती है। Adani power की करंट कैपेसिटी लगभग 15.2 गीगावाट की है जो कि आने वाले दो सालों के अंदर बढ़कर 17 गीगावाट के पास पहुंचने वाली है। कंपनी का एक रिसेंटली एक प्लांट भी शुरू होने वाला है जो कंपनी की कैपेसिटी को आगे जाकर बढ़ाएगा।
कंपनी का मेन फोकस थर्मल पावर पर है। कंपनी का सोलर के अंदर कोई खास ऐसा पोर्टफोलियो नहीं है। माइनर तौर पर अगर देखा जाए तो कंपनी एक इस समय 40 मेगावाट का एक छोटा सा प्लांट ऑपरेट कर रही है। कंपनी का रिन्यूएबल एनर्जी से लेकर कोई भी इस समय पोर्टफोलियो नहीं है, तो कम्प्लीटली कंपनी जो है कम्प्लीटली थर्मल पावर पर बेस्ड है। कंपनी ने ऑलरेडी अपना रिन्यूएबल कारोबार अडानी ग्रीन के अंदर अलग से लिस्ट कराया हुआ है, जिसका Adani power से कोई भी रिलेशन नहीं है। भारत की इस समय करंट कैपेसिटी जो कि 416 गीगावाट के आसपास है, उसका लगभग 57% मतलब 238 गीगावाट के आसपास जो है थर्मल पावर से आता है। मतलब 57% इस समय जो है मार्केट शेयर जो है थर्मल पावर का है ऑल ओवर बिजली प्रोडक्शन के अंदर। जैसा मैंने आपको बताया और मैं बार-बार बता रहा हूँ कि बिजली की कैपेसिटी डबल होने वाली है, भारत के अंदर बनाने की क्षमताएं सभी कंपनियों की बढ़ने वाली हैं और सरकारी कंपनियों ने तो ज़बरदस्त तरीके से कैपेक्स किया है। असल जिस हिसाब से इस कैपेसिटी में एक्सपेंशन होगा और जो गवर्नमेंट चाह रही है कि थर्मल की कैपेसिटी 2030 तक 50% कर दी जाए, उस समय की जो 866 गीगावाट की कैपेसिटी लगभग बताई जा रही है या 850 गीगावाट की भी बताई जा रही है, उस हिसाब से उस समय थर्मल की जो कैपेसिटी होगी भारत की वो 425 गीगावाट की होगी। कहने का मतलब जो करंट कैपेसिटी है 238 गीगावाट की थर्मल के अंदर, वो भी डबल हो चुकी होगी। अब डबल होंगी तो उसमें सरकारी कंपनियों का भी कैपेक्स होगा, हाथ होगा और सर, प्राइवेट कंपनियों का भी होगा। तो क्या उस कैपेक्स में Adani power को भी फ़ायदा होगा? वही आज हम इस वीडियो के माध्यम से समझ रहे हैं। देखिए, जब भी कभी बारिश होती है तो वो सब पर होती है और उस बारिश में सभी मज़े लेते हैं जो भीगता है। तो मुझे कहीं ना कहीं ये लगता है कि Adani power को अपने शेयर होल्डर्स की मौज कराने के लिए उस बारिश में ज़रूर भीगना होगा। अब वो कितना भीगेगा और या कितना भिगाएगा वो हमें चीज़ें देखनी है। वो डिपेंड करेगा Adani power के एक्सपेंशन प्लान पर, क्योंकि मार्केट तो बहुत बड़ी है। अगर उस समय देखा जाए पाँच साल के अंदर अगर मार्केट डबल होने जा रही है तो Adani power की जो करंट कैपेसिटी है लगभग जो 16 गीगावाट 17 गीगावाट के पास मान सकते हैं आप, तो अगर कंपनी कैपेक्स करना चाहे तो कंपनी के लिए भी यहाँ पर अपनी कैपेसिटी को बढ़ाने के अच्छे स्कोप हैं। Adani power अपने रिन्यूएबल एनर्जी कारोबार सोलर के अंदर भी बड़ा एक्सपेंशन कर सकता है, वो भी कंपनी को उस पर भी कामकाज करना होगा। Adani power इस समय भारत की करंट कैपेसिटी का 3.65% मार्केट शेयर अपने पास रखता है।
अगर कंपनी इस मार्केट शेयर को सिक्योर करना चाहती है और इस तेज़ी का मज़ा लेना चाहती है तो कंपनी को आने वाले पाँच सालों के अंदर अपने एक्सपेंशन को बढ़ाकर, अपनी कैपेसिटी को बढ़ाकर लगभग 31 गीगावाट पर ले जाना होगा। ये आप सब अडानी के जो भी पावर, Adani power के शेयर होल्डर्स हैं, इस बात को आप रट लीजिए। कंपनी को अपना एक्सपेंशन 17 गीगावाट से बढ़ाकर 31 गीगावाट के पास पहुंचाना होगा, कैपेसिटी एक्सपेंशन करना होगा, जब भी कंपनी अपने 3.65% मार्केट शेयर को सिक्योर कर पाएगा ओवरऑल मार्केट शेयर को। तो ये कंपनी के लिए एक ग्रोथ का रनवे है जो यहाँ से शेयर होल्डर्स को नज़र में रखना है। अगर कंपनी इस पाथ पे चल पाती है तो जब ही कंपनी के अंदर ग्रोथ आएगी। Adani power ने पीछे इन, इनऑर्गेनिक ग्रोथ बहुत करी है और यही कारण है जो कंपनी ने अपनी कैपेसिटी को बढ़ाया। अभी पिछले अगर कुछ सालों में देखें, कंपनी ने जो इस समय महाराष्ट्र से जो कंपनी की सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन आती है बिजली की, उसका भी रिलायंस की काफ़ी सारी एसेट्स को एक्वायर किया था Adani power ने। पर एक ये भी बात सच है कि जिस तरीके से पीछे अडानी के शेयरों में गिरावट आई, वो एक डेट जो था उसके अंदर बहुत बड़ा कारण रहा कि जो अडानी के शेयर भी स्लिप हुए उस रिपोर्ट के आने के बाद, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद जो स्लिप होने का कारण था वो डेट भी था। कंपनी की करंट कर्ज की स्थिति लगभग जो है वो बयालीस हज़ार करोड़ के आसपास है। देखा जाए तो कंपनी ने अपना कुछ कर्ज घटाया भी है, क्योंकि अब कंपनी जो है डेट घटाने पर भी फोकस कर रही है। अब ऐसे सिनेरियो में कंपनी कब ग्रोथ प्लान को लाएगी उस पर भी नज़र बनानी है। ये सब बातें आपको बताने के पीछे मेरा एक कारण है। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि Adani power एक ऐसी कंपनी है जिसके जो कैपेबल तो है, और अगर वो अपनी कैपेसिटी को बढ़ाना चाहे, एक्सपेंशन करना चाहे तो बड़ा इजीली बढ़ा सकते हैं। और कंपनी जैसे अभी एक्सपेंशन प्लान पर काम भी कर रही है, एक प्लांट उनका अभी रिसेंटली आ भी रहा है, तो आगे भी इस कैपेक्स प्लान को लेकर आएगी। ये बातें मैंने आपको एक इसलिए बताई हैं कि आपको इस प्लान पर ही ध्यान रखना है, पैसा यहीं से बनेगा। और क्यों इस कंपनी का शेयर मुझे दिखता है कि आने वाले समय में साढ़े पाँच सौ रुपये तक पहुंच सकता है, वो भी मैं आपको अब बताता हूँ। देखिए, एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपने यहाँ तक देखी है तो पूरी ही वीडियो देखना, आधा वीडियो को समझकर मत चले जाना। हो सकता है कोई चीज़ आप स्किप कर जाएं जिससे आप कुछ और निष्कर्ष निकाल लें, तो पूरी बात आप ज़रूर सुनिए। अगर आप अडानी ग्रुप की फिनेंशियल्स पर देखें तो आपको दिखाई देगा कि कंपनी की सेल्स में भी ग्रोथ है, प्रॉफिट में भी ग्रोथ है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के अंदर भी ग्रोथ है। अब कंपनी को करना क्या है या शेयर होल्डर्स को देखना क्या है, कंपनी को अपने एक तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को सिक्योर करना है, कंपनी को मार्जिन यही बना कर रखना है क्योंकि कंपनी प्रॉफिट में रहने वाली कंपनी है, कंपनी को प्रॉफिट तो अच्छा आ रहा है।
और सेल्स अपने जिस हिसाब से ऑर्गेनिक ग्रोथ हो रही है उस हिसाब से बढ़ भी रही है और इनऑर्गेनिक ग्रोथ सेल्स को और बढ़ाए। अब अगर कंपनी अपना एक्सपेंशन कर लेती है, लगभग 31 गीगावाट तक अपने एक्सपेंशन को ले जाती है, तो कंपनी का प्रॉफिट आने वाले कुछ सालों के अंदर यहाँ से सीधा डबल हो जाएगा। और डबल होने के कारण कंपनी का अगर मार्जिन सिक्योर करती है तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट जो होगा वो भी डबल हो जाएगा। तो उस कंडीशन में इस कंपनी का जो ईपीएस है वो निश्चित रूप से यहाँ से डबल होगा। कंपनी का जो करंट प्राइस है वो इस समय लगभग अगर देखा जाए तो दो सौ अठहत्तर रुपये के आसपास है और उसका जो पीई है कंपनी का इस समय लगभग उसको 10 का पीई मिल रहा है। अब अगर यही ईपीएस यहाँ से डबल हो जाएगा और कंपनी को जो करंट पीई मिल रहा है अगर वो ही मिले तो इस हिसाब से अगर जो सत्ताईस रुपये का कंपनी का ईपीएस है अगर वो आने वाले समय में कैपेसिटी के साथ प्रॉफिट के साथ ईपीएस भी डबल हो जाएगा तो कंपनी का शेयर अपने आप ही साढ़े पाँच सौ से छः सौ रुपये के बीच आ जाएगा। और जिस हिसाब से कंपनी को पीछे पी सोलह का भी मिला है और अगर कंपनी ये सब अचीव करती है तो हो सकता है कंपनी का शेयर साढ़े आठ सौ तक भी चला जाए। पर इन सब चीज़ों के पीछे एक ही चीज़ यहाँ पर कंसिडर करनी होगी, कंपनी का कैपेक्स प्लान। अगर कंपनी अपने कैपेक्स प्लान पर अच्छी तरीके से काम करेगी तो निश्चित रूप से रिटर्न बना कर देगी। अगर कंपनी कैपेक्स को छोड़कर डेट घटाने पे लग गई तो निश्चित रूप से कंपनी के अंदर कंपनी का मार्केट शेयर आने वाले समय में पावर सेक्टर के अंदर ज़रूर गिर जाएगा और उसका जो है कंपनी के शेयर प्राइस पर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। तो यही बातें मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाई हैं कि एट कंपनी के अंदर कैपेसिटी है, पर उस कैपेसिटी को कंपनी को जनरेट करके अपने आउटपुट में लाना होगा। तो आप लोगों को Adani power के अंदर अब थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक होकर सोचना है। आप Adani power की तेज़ी अगर कुछ आती है तो उसको लॉन्ग टर्म से ज़रूर करेक्ट करके सोचें। शॉर्ट टर्म में आप शेयर को देखें तो ट्रेडिंग के माध्यम से या ट्रेडर जो भी करते हैं उस तरीके से ही सोच सकते हैं। अगर आप फंडामेंटली कंपनी के अंदर पैसा कमाना चाह रहे हैं, बिजनेस के अंदर बैठना चाह रहे हैं, तो आपको कंपनी को इसी नज़रिए से देखना होगा, जब भी आपका पैसा बनेगा। अदरवाइज़ हो सकता है आपको, आप इस पावर सेक्टर की रैली को छोड़ दें, क्योंकि जो रैली पावर सेक्टर के अंदर है वो निश्चित रूप से उसका सरकारी कंपनियां ही मज़ा ले रही हैं। तो प्राइवेट कंपनियों को अगर मज़ा लेना है या प्राइवेट शेयर कंपनियों के शेयर होल्डरों को मज़ा लेना है तो उनके उनको कंपनी की परफॉर्मेंस, प्लान्स और प्रोग्रेस पर रेगुलर नज़र बनानी होगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो ने आपके पॉइंट्स Adani power को लेकर काफ़ी क्लियर करे होंगे। वीडियो अच्छी लगे तो भाई लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नमस्कार।